Hello everyone, Hindi hub channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज इस विशेष अवसर पर हम बात करने वाले हैं महिलाओं को लेके। तो सबसे पहले तो आप सभी को महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अब हम बात करेंगे कि महिला दिवस मनाया क्यों जाता है, लेकिन उसके पहले हम महिलाओं से संबंधित कुछ बातों को भी तो जान लें। तो ऐसा कहा जाता है कि मानव जीवन का आधार ही नारी है। भले ही सृष्टि को जन्म ईश्वर ने दिया है, लेकिन इस सृष्टि में प्राण फूंकने का काम तो एक नारी का ही है। ऐसा कहा जाता है कि जो नारी है, नारी एक ममता, त्याग, स्नेह और दया की प्रतिमूर्ति है। और साथ ही साथ कहा जाता है कि जो नारी है वो सहनशीलता का पर्याय है। लेकिन इस पुरुष प्रधान समाज में नारी को वो स्थान नहीं मिला जिसकी वो अधिकारी थी। तो हमारे समाज में हमेशा से ही नारी का शोषण हुआ है, उनके स्त्रीत्व का दमन हुआ है। मतलब कि उनको कहा गया है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए या फिर तुम ये नहीं कर सकती। ये सारी बातें आज बहुत समय से लगातार महिलाएं सुनती आ रही हैं। लेकिन इस पूरे विश्व के हर एक कोने में नारी को अक्सर तिरस्कार ही मिला है। लेकिन आज हम कुछ ऐसी महिलाओं की बात करेंगे जिन्होंने हर क्षेत्र में एक अलग ही सफलता का परचम लहराया है, जैसे कि किरण बेदी, प्रतिभा पाटिल और कल्पना चावला, साथ ही साथ स्वर्गीय लता मंगेशकर जी और साथ ही साथ रीता फारिया। हम अपने आगे आने वाले वीडियो में इसको डिटेल से जानेंगे, लेकिन अभी हम बात कर रहे थे नारी शक्ति के बारे में। तो बहुत प्राचीन समय से ही नारी को एक तिरस्कार मिला हुआ है और उसे हमेशा से ही पुरुषों से हीन समझा गया है और हमेशा ही नारी को समाज में अपने अधिकार के लिए लड़ना पड़ा। तो एक बार की बात है कि कुछ महिलाओं का एक संगठन था, समूह था, तो उन्होंने एक आंदोलन किया था कि उन्हें समान वेतन चाहिए और साथ ही साथ उन्हें मतदान का भी अधिकार चाहिए। तो उन्होंने जब ये आंदोलन शुरुआत किया तो लोगों में एक नई लहर आई कि महिलाएं भी अपने हक के लिए लड़ने लगी हैं। तभी से शुरुआत हुई महिलाओं को सम्मान देने की, उन्हें समान अधिकार मिलने की। फिर उसके बाद से 8 मार्च 1975 से पूरे विश्व में 8 मार्च को महिला दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में, चाहे वो राजनीतिक हो, पारिवारिक हो, धार्मिक हो या फिर सामाजिक हो, महिलाओं को उचित अधिकार और उनके उचित सम्मान के लिए 8 मार्च को हमेशा ही अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। आज चाहे महिला, आज चाहे घर हो या फिर ऑफिस हो या फिर कोई भी स्थान हो, महिलाएं हर जगह स्वतंत्रता का एक नया परचम लहरा रही हैं। हाल ही में एक फिल्म का एक बहुत ही फेमस डायलॉग है कि नारी नारी शक्ति, सद्बुद्धि और संपत्ति तीनों ही एक नारी है। और इस महिला दिवस को मनाने का एक ही ध्येय है कि सार्वजनिक और पारिवारिक जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में महिलाएं किसी भी अधिकार से वंचित ना रहें।
और उन्हें किसी भी तरीके से पुरुषों से कम ना समझा जाए। तो हमेशा अपने घर के, आपको सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करोगे? अपने घर से ही। जैसे मेरा भाई है वो हमेशा मुझसे कहता है कि मैंने तुम्हें एक वजीर के रूप में तैयार किया है। वो ये कभी नहीं कहते कि तुम रानी हो या फिर राजकुमारी हो, वो हमेशा कहते हैं कि मैंने तुम्हें एक वजीर के रूप में तैयार किया है। तो आज से आप सभी को अपने घर की महिलाओं को बहुत ज्यादा सम्मान देना है और उन्हें उनके हक के लिए लड़ना भी सिखाना है। अंत में और मेरा ऐसा एक मानना है कि नारी की योग्यता का जो आकलन है वो उसके सौंदर्य से और उसकी काया से नहीं, बल्कि उसकी गरिमा से और उसकी कर्मठता से होना चाहिए कि वो हर क्षेत्र में सफलता के झंडे गाड़ सकती है। जैसे हम यहाँ पर बात करें कुछ महिलाओं की, तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा हमारे देश की जो पहली महिला आईपीएस ऑफिसर है वो है किरण बेदी। इन्होंने किस तरह से पुरुष प्रधान समाज में एक ऐसा पद हासिल किया और साथ ही साथ इतने अच्छे अच्छे कार्य किए कि आज लोग उनके नाम से उनको जानते हैं। फिर हम बात करते हैं प्रतिभा पाटिल की। सभी जानते हैं ये हमारे देश की पहली राष्ट्रपति है। पहले लोग ऐसा मानते थे कि अरे महिलाएं तो सिर्फ किचन तक ही सीमित है, वो उनका काम सिर्फ रसोई का है, लेकिन इन महिलाओं ने ये साबित कर दिया कि महिलाएं हर क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ है। आगे हम बात करते हैं कल्पना चावला की। तो सबको पता है कि ये हमारे अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला है। इन्होंने भी ये साबित कर दिया कि महिलाएं पृथ्वी से लेकर अंतरिक्ष तक का सफर सफलतापूर्वक कर सकती है। आप जानते हैं हमारे देश की पहली महिला फाइटर प्लेन जिन्होंने राफेल को उड़ाया। लोगों को लगता था कि महिलाएं ये काम नहीं कर सकती, वो युद्ध क्षेत्र में, वो रणभूमि में नहीं उतर सकती, लेकिन शिवांगी सिंह ने इस बात को भी पूरी तरीके से नकार दिया और वो हमारे भारत देश की पहली महिला फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला बनी। अब जानते हैं हमारे देश की पहली मिस वर्ल्ड, वो है रीता फारिया। इन्होंने भी सुंदरता के क्षेत्र में हमारे देश का परचम लहराया है। तो इन महिलाओं से हमें बहुत ज्यादा शिक्षाएं मिलती हैं। और अंत में इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी महिलाओं को नमन करती हूँ और उनके लिए अपने दो शब्द बोलती हूँ। पथ सुगम हो या संघर्ष मिले, जीवन में बस उत्कर्ष मिले, मृत पुष्प भी फिर से खिल जाए, एक बार तेरा स्पर्श मिले।